नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बहुत सारे नंबर्स आए हैं ओपन मार्केट्स में, आप सभी के साथ इस वीडियो में उनमें से कुछ Stocks के नंबर सिलेक्ट करके शेयर करना चाहूंगा। इनफैक्ट सिलेक्ट करके गलत वर्ड हो जाएगा क्योंकि मैंने रैंडमली नंबर शेयर करने हैं, सिलेक्ट मैंने किया नहीं है कुछ भी। हाँ, बट कुछ नंबर्स मैंने जरूर पढ़े हैं जो बड़े दमदार थे और रिएक्शन तो और ज़्यादा दमदार था, जिसमें पहले उसी से शुरुआत करूंगा जिसके बड़े दमदार नंबर आए आज, और रिएक्शन तो मतलब पूछो ही मत, क्या शानदार रिएक्शन था। स्टॉक का नाम है आपका एसएमसी ग्लोबल सिक्योरिटीज। ये एक ही चीज बता रहा है कि Share Market से जुड़ी हुई जो कंपनियां हैं ना, वो बहुत ही दमदार परफॉर्मेंस पेश कर रही हैं। आप एसएमसी ग्लोबल देख लीजिए या कोई और ब्रोकिंग कंपनी देख लीजिए, या फिर आप डायरेक्टली म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री को उठा के देख लो। केफिन टेक के नंबर देखे, H D F C A M C के नंबर देखे, यूटीआई एएमसी की बात करूं या फिर आप बात करूं अब कैम्स के जो नंबर आने वाले हैं उसकी, सबसे उम्मीद है बेहतरीन ही है। एसएमसी ग्लोबल में 15% की तेजी आई है आज रिजल्ट्स के बाद। स्टॉक एक सौ पच्चीस रुपए पे आ गया, एक सौ, आ, सौ, एक सौ दस रुपए के करीब था, एक सौ पच्चीस रुपए का हाई अभी क्लोजिंग आई है इसकी और 15% की तेजी के साथ बंद हुआ है। नंबर्स पे ध्यान दें तो 20 करोड़ का मुनाफा 35 करोड़ का हो गया है। रेवेन्यू 170 करोड़ के सामने 215 करोड़ पे हो गया है। आ, एंड अगर आपके साथ बात करूं मैं इसका, माफ कीजिएगा, यहाँ पे रेवेन्यू मेरे पास, अच्छा ये स्टैंड अलोन बेसिस पे था जो मैंने अभी बताया। अब कंसोलिडेटेड बेसिस पे बात करूं तो मुनाफा 32 करोड़ से बढ़कर 51.7 करोड़ पे आया है। रेवेन्यू 430 करोड़ पे आता हुआ दिखा है 320 करोड़ से बढ़कर। मार्जिन्स 22.49% से बढ़कर 26.46% के हो गए हैं और कामकाजी मुनाफा 71.5 करोड़ के सामने 113 करोड़ पे आ गया है। तो हर एक पैमाने पे दमदार नंबर्स थे, अच्छे थे। Next Orient cement, Orient cement की बात की जाए तो ये आज 4.5% टूटा है। नंबर्स देख लेते हैं एक बार, नंबर्स ठीक दिख रहे हैं, कुछ दिक्कत दिख नहीं रही है मुझे, फिर भी स्टॉक टूट गया, मे बी कुछ न्यूज हो सकती है या सेक्टर में गिरावट हो सकती है। 27.5 करोड़ के सामने 45 करोड़ का मुनाफा कंपनी ने पेश करा है साल दर साल, तो अच्छा है। रेवेन्यू 730 करोड़ से बढ़कर 750 करोड़ पे आया है, ये भी ठीक है। कामकाजी मुनाफा 90 करोड़ के सामने 115 करोड़ आया है, तो बहुत अच्छा है। मार्जिन्स भी 12.34 से बढ़कर 15.36% है। तो नंबर्स में मेरे को कुछ खराबी नहीं दिख रही है, मेरे को ये नंबर्स अच्छे ही लग रहे हैं। शेयर का प्राइस बस टूट गया है। ई आई एच होटल्स की बात की जाए तो यहाँ नंबर्स आ, आते हुए दिखे हैं। नंबर्स कैसे रहे देखते हैं एक बार। मार्जिन सबसे पहले यहाँ पे 40.61% के सामने 41.27% हो गए हैं, तो अच्छे माने जाएंगे। कामकाजी मुनाफा 45 करोड़ के सामने 52.3 करोड़ आ गया है, तो अच्छे ही हैं। स्टैंड अलोन नेट प्रॉफिट 30 करोड़ से बढ़कर 38 करोड़ का आया है, तो बढ़िया है। वहीं अगर रेवेन्यू देखो तो 110 करोड़ के सामने 130 करोड़ पे आता हुआ दिखा है। आगे आप सभी के साथ बात करूं तो यूनिकेम लेबोरेटरीज अपने नंबर्स के बाद 20% का सर्किट हिट कर दिया है स्टॉक ने। और नंबर्स पे नजर डालें <clears throat> तो नंबर्स देख लेते हैं भाई साहब कैसे रहे हैं, बहुत ही दमदार लग रहे हैं। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट 84 करोड़ का आया है वर्सेस 64 करोड़ के घाटे के सामने, तो टर्न अराउंड है। पैंसठ करोड़ के घाटे के सामने, चौंसठ पैंसठ, चौंसठ है एक्चुअली, 64, चौंसठ करोड़ के घाटे के सामने चौरासी यानी 84 करोड़ का मुनाफा, टर्न अराउंड है। रेवेन्यू 300 करोड़ के सामने 430 करोड़ का, मार्जिन्स 8.77% और कामकाजी मुनाफा देखेंगे अगर आप तो 42.7 करोड़ के घाटे के सामने 38 करोड़ का कामकाजी मुनाफा है। Consolidated net profit before exceptional item, अगर एक्सेप्शनल आइटम हटा दिया जाए और प्रॉफिट देखो तो इकसठ करोड़ के घाटे के सामने 16 करोड़ का मुनाफा है। तो टर्न अराउंड स्टोरी है जिसकी वजह से 20% सर्किट मार दिया इस स्टॉक ने। नेक्स्ट है विजया डायग्नोस्टिक। ये एक ऐसा क्षेत्र है जिसने पैसा नहीं बना के दिया है बहुत समय से, और नंबर्स आए हैं, कैसे आए देखते हैं, लेकिन स्टॉक का प्राइस तो 4.5% टूट गया है। प्रॉफिट अच्छा जंप करा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, 16.4 करोड़ से बढ़कर 25.8 करोड़ पे है। रेवेन्यू 113 करोड़ के सामने 133 करोड़ पे आया है और मार्जिन 39.15% से बढ़कर 39.42% है। एंड कामकाजी मुनाफा 44.3 करोड़ के सामने 52.3 करोड़ है। तो एक और ऐसा शेयर जिसके नंबर तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अच्छे लग रहे हैं, बट शेयर का प्राइस टूटा है। नेक्स्ट आपके लिए जो आता हुआ दिखा है वो है आपका, <clears throat> यहाँ पे मैं देख पाऊं तो आ, चोला मंडलम फाइनेंस होल्डिंग को देख लेते हैं। इसका कंसोलिडेटेड नेट इसको छोड़ देते हैं क्योंकि इसमें ज़्यादा चीज़ें मेरे पास अभी नहीं है, तो मैं इसको आपके साथ डिस्कस नहीं करता हूँ। यहाँ नंबर आए हैं बैंको प्रोडक्ट्स के, 5% टूटा है ये शेयर, इसके रिजल्ट्स बेहद खराब दिख रहे हैं। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट 98 करोड़ के सामने 68 करोड़ पे रह गया है। रेवेन्यू 510 करोड़ से बढ़कर 560 करोड़ पे आया है। रेवेन्यू बढ़ा है, बाकी सब घटा है। मार्जिन्स में 13% की कटौती आई है, ऑलमोस्ट 28% के सामने 15.75% पे मार्जिन्स रह गए हैं, बहुत खराब है। कामकाजी मुनाफा 140 करोड़ के सामने 89 करोड़ पे रह गया है, तो ये भी खराब दिख रहा है, तो इसीलिए स्टॉक का प्राइस भी 5% तक टूटता हुआ दिखा है। अवंती फीड बीते कुछ समय में स्टॉक काफी एक्शन में रहा है, इसके नंबर्स देखें तो 62 करोड़ का प्रॉफिट 72.5 करोड़ हो गया है, जो कि अच्छा मानूंगा मैं। रेवेन्यू 1100 करोड़ से बढ़कर 1250 करोड़ का हो गया है, बहुत अच्छा मानूंगा। एबिटा यानी कामकाजी मुनाफा 80 करोड़ के सामने 97 करोड़ हो गया है, बढ़िया है। मार्जिन 7.31% से बढ़कर 7.74% के हो गए हैं, तो बहुत ही अच्छे हैं। ऑलमोस्ट मैंने आप सभी के साथ मैक्सिमम Stocks कवर कर दिए एक ही वीडियो में। अब कुछ स्पेसिफिक होगा तो जरूर बताऊंगा रिजल्ट्स में, या फिर जो आते जाएंगे उनको डिस्कस करूंगा। बाकी जो भी चीजें आपको डेफिनेटली यहाँ चैनल पे जरूर मिलेगी। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। Thank You So Much For Watching This Video. Have a great day guys.